जमाल साहर के अलावे कोई नहीं आएगी। जमाल साहर के अलावे कोई नहीं आएगी। जमाल साहर के अलावे कोई नहीं आएगी। पूरी तरह से चुप थे और वो पीरित परिवार के साथ खरे तक नहीं हुए। और नहीं महरम कमीटी के लोग इस मामले में खरे हुए। अच्छली वो जो केस हुआ घर्टा की तारीख किया आठ साथ चौविस। तेरह कोई फायार हुआ है। उसे लिखा कि बारा को में सनादन किया था और तेरह को में फायार किया। हमने उसे दफा लगा तक तो 96 और 97 भारतिय निया समीटा। उसना पाका कहा है कि अगर दो कमीटी के बीच, डिफेंट कमीटी के बीच कोई ऐसा काम करें जिससे कि हैटेक पैड़ा हो नबध पैड़ा हो तो उसके लिए दफा लगाया है। या देश की शांती खत्रे में होता है। जो मामला बनाया है अपर इसे बनाया अकरी वो बनता नहीं है। नमबर बन के आर्ट तरी को किसे ने शेकात हिया नहीं किया। इससे जंदा फ़राने करें फ़राय भी तो तो हमको नफ्रत हुई। कोई दंगा हुआ उस्पात के लिए। आर्ट ते लेके बारत अपरी स्थाथ बचे लिए कोई फ़राय नहीं किया। तो किसे ने प्रोटेस तो किया ही नहीं। या प्रोटेस नहीं किया तो हंगावा कैसे होगा जिश खत्रा में कैसे पड़ेगा। और अगर कोई जंडा था भी इवा बेस्ट खपड़ा बरबाद खपड़ा। और वारा को जो सना किया और त्यरा को अफ़ायार किया अफ़ाया लाइस तो नहीं किया। इस बच्चे को विरफ़तार क्यों नहीं किया। जीदा भी पॉइंट्स पर दिर विशर पर दीन। वायको पॉर्स है। अभी तो नहीं हो इस अधर इस भी तो नहीं हो एक इस तरिफ़ायार हुआ है। तो बुदाले उसमें और हैं, काई पर इस बाकी है, इंजे सिविशन होगा, अगर हम लड़ेंगे इस वाद के लिए, हमेरा मेर्ट भी उसमें यह है कि नो किसी बेड़ाउट, उसके कोई चेस बनता ही नहीं, नो फिर भी बेड़ाउट, तो उसके जरा जो लड़ेंगे, पी करने का, पॉर्स करने का, शाशीर करने का, अगर शाशीर भी आता है, तो भी पोर्ट को राइट है, शाशीर को अशब करें ना करें, अचला कि हम लोग वहाँ प्रोट करेंगे, प्रोट में चलना ही, पुरिस के कोई मजबूरी नहीं होती है, ये बात तीवी से कहने का नह देश का जो हाल है अभी प्रिसर्स प्रिसों तो जिसका भी हल बूँ अच्छा देंगा आनू जब तो यह नहीं बनेगा देश में गलत करने की डिर्ट सदा है तो तो गलत होता रहेगा तो इसलिए लोगों को निया ही देश में जाए जब पिरसीर हमारा दुश्वन नहीं है मुसल्मानो कर ने करक्ते मिकारा है तो ऐस Means मुसल्मानों लोगों मुकिल मुसल। छलाना ही नहीं चाहिए और प्रिस्प्र करना ही नहीं चाहिए आखरत जब सुछत में कि सी मी फरैष्टी दिल्दाबात किया तो मॉत इनके टेज़िय गागा उसको मॉत इनके रहें असको तक ऐसस्वे ही थे इस वे पिर नहीं हा होग है तक ऑल भीत तक आता है जए शीष्जी आपका हादा फागाते हैं तो इस फागा नहीं है तो फलिस्तीन का दे तो फयाद, यह हम सबस्ते हैं कि कानून का दोरा मैट है और फुलिस का जो रॉल है इस वकर मानने है जो जल्ट है। जमाल साहर के अलावा कोई नहीं आएगी है। जमाल साहभी आए ते जल्का के वालिद के साथ, उन्होंने इडिडियूस करवाया, उन् जमाल साहभी ते हमारा परसन निष्टा है, यह हमारी अजीज है, इन्होंने आके कह वह बुगा करें। और कोई आदिन आके अलक सलैक भी नहीं किया। जिखा है, नहीं किसे है। मुआनम कमिटी के किसी आदिन हम से इस वार्म संपर्ख नहीं किया, इस तो बेल करवा सबसे पहले तो हम अपने द्रवंगा के नामी वक्तिल हमावी अमाम आसमी साथ चुटे वावर हमारे शचा भी हमारे गार्यन भी है, इनका मैं दिल से शुक्रियादा करता हूँ कि मैं जब यह मामला इनके पास लेकर आया था, और उनको पहले मैंने फोन किया तो, शचा न मैंने इन्हें कहा, तो यह बड़ा एक्जामपल है, ऐसे इंसान के लिए, मैंने इनको कहा कि चचा यह गरीवाद में है, इनको मदद करना, चचा ने कहा कि ने तो गलत हुआ है, यह केस होना नीचीज़ था, गिरफतारी में होनी था और इनोंने फिरी में, अस्पे बड़ मैं इनका दिल से शुक्रियादा करता हूँ, चचा यह जो लड़ाई लड़ रहे थे फिलिस्कीन वाला मामला, इसमें जमाल के साथ अगर पोई से तो उनके चचा, उनके जाजियन, हमबर इमाम हास्मी साहब, जिनोंने उस परिवार को आज जो खुशी का महौल उस भर में मैं कल रात उस परिवार के साथ, मतलब बाप बेटा, बाप बेटा दोनों मिल गए इसकी लड़ाई लड़े, और आज बच्चे को मिला है, कल रात जब मैं गया हूँ उसके घरप, इसमा एतनी खुल्स, एतनी खुल्स, मत पुचिये, यह मामले में आना चीए था लोगो, इनको उस परिवार से मिलना चीए, तामबर इमाम हस्मी साथ के पास एक फोन कर देते हैं, इनसे मिलने आते हैं, कि सब को जानकारी थी, प्रेस कंफरेंस मैंने नाम बता है, तो इस चेतर से चुले गए, तांसद रहे हैं, बिधायक रहे हैं, और इविन लोगों ने भोट क किया, उन लोगों ने भी अपनी चुपी इस मामले पर डाली, तो खही नहीं उन्होंने समर्थन किया है, वैसे लोगों को जिन्हों ने इसके खिलाप किया था, आप एक जानकारी राम नौमी में हिंदू राश्य मैनर लगा, उस बंदे की गिरफतारी, जो बच्चा नहीं करीके दल बनाए गया, दल इसलिए बनाए गया, इसलिए और इस की गिरफतारी अदर की आलों कि इस अभी जो देश का महल है, रव्रके grounded को हिंदु, मुद्म , मुद्म , हिंदु, मुद्म खेला जा रहा है, और खासकर ने वहाज़रिकों पता कि लोगक इसी काम के लिए ल पूरे दुनिया में बहारत के बढ़ाई में भी कर रहा है, इन्होंने फिलिस्टीन के घंडे के मामले में, तो आज कर आओ उसी बात को दोबार रिपिट करूँगा, कि घंडम लहराने का मकसद क्या है, लहराने का मकसद क्या है, मकसद सिर्फ जही था, तो हजारों बच्चे वहां मारे जा रहे हैं, हजारों लोग मारे जा रहे हैं, बंबारियां हो रहे हैं, उसके लिए सिर्फी लोगों ने यह जंडा बुलंद किया था, कि जंडे को लहराने से कम से कम यह मैसेज जाएगा, देश में, पूरे दुनिया में मैसेज जाएगा, कि भारत के बिहार के द अब लोग पैसे के लिए मार करते हैं इस इस बेल में जो है पैसे की कमाई अच्छे से होती कि कुछ वकीलों ने परिवार को काता है इतने पैसे दो इतने पैसे वहां उन्होंने ये श्रीक हिया तो अल्ला इनको हम तो कहेंगे कि उम्र दराज रहे है और उम्र और लंबा हो या ऐसे ही लोग का ही खला करते रहे और मैं दिल से शुक्रियादा करता हूं हमारे गार्जियन है हमारे पादर की तरह है और हमारा इंसे फैनली डिलेता है और इनोंने उस परिवार के साथ खड़े हुए इनके लिए में इंडिया बहुत बहुत दिल से शुक्रियादा करत दॉक्टर जमाल हसन, नेसनल कोडिनेटर अक्षिल भारके कॉंड़ेश कमिटी, अक्षिन क्या गूली बाग.